जय हिंद साथियों, आज का वीडियो आपके समक्ष <clears throat> एक ऐसी वायरस के संदर्भ में जो विश्व में तो एक प्रकार का है लेकिन भारत में आके 2 प्रकार का हो जाता है, या कहें कि टू टाइप्स ऑफ वायरस जो भारत में चल रहा है, आज उसकी बात करेंगे इस वीडियो में। वायरस का नाम, वायरस का प्रभाव, वायरस का इफ़ेक्ट एवं वायरस से ग्रसित लोगों के बारे में आज बात करेंगे इस विषय पर बनाए हुए छोटे से वीडियो में। तो उम्मीद करता हूँ मेरे वीडियो को पसंद करेंगे। नए व्यूअर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, क्योंकि जानकारियाँ इस वीडियो में कुछ इस प्रकार से दी जाएगी कुछ लोगों की जलेगी ज़रूर, और जब कुछ लोगों की जलती है तो मुझे कहें कि बेशक बेहद मज़ा आता है, तो आप भी मज़ा लीजिए लोगों के जलने का और परिचित होइए कुछ सचों से। क्या चित्र है, क्या छाया चित्र है, क्या चलचित्र है और क्या भूमिका बनाई जा रही है उस वायरस की जो इस देश में या कहें कि विदेशों से आया है भारत में एक प्रकार का या फिर दूसरे प्रकार का वायरस जो लोगों की नसों में इंजेक्ट कर दिया गया है सरकारी संस्थाओं और सरकारी नीतियों के द्वारा। जैसा कि मैंने पूर्व में कहा कि 2 प्रकार के वायरसों की बात करूंगा, तो वीडियो को दो तरफा से समझने का प्रयास करिएगा। कुछ संकेतात्मक होगा, कुछ व्यंग्यात्मक होगा, तो बातों को सुनिएगा, समझिएगा। मैं कहीं ना कहीं अस्वस्थ था और अभी भी अस्वस्थ हूँ। <clears throat> इस गर्मा गर्मी के माहौल में सरकार कहती है कि स्वच्छ रहिए, स्वच्छता के साथ इस वायरस को नष्ट किया जा सकता है। जब सरकार स्वच्छता की बात करती है तो सरकार शायद भूल जाती है, 5 वर्ष पूर्व उसने एक बेहद महत्वाकांक्षी योजना या फिर कहें कि कार्य का शुभारंभ किया था, स्वच्छ भारत अभियान, जिसे गांधी के कंधे पर रखकर लागू करने का प्रयास किया गया था। यदि आप लागू किए होते अच्छे प्रकार से तो इस प्रकार के वायरसों की भारत में कहीं ना कहीं पैर ही ना पसार पाते। लेकिन स्वच्छ भारत अभियान के नाम पर गांधी जी के चश्मे को आगे रखकर, इस प्रकार का चश्मा नहीं, गांधी जी का वह चश्मा जिसमें से ना गांधी दिखता है ना ही स्वच्छ भारत दिखता है, लेकिन वायरस के रूप में उसमें बहुत से गंध दिखते हैं, बहुत सी दुर्गतियाँ दिखती हैं। सरकार ने <clears throat> इस वायरस को रोकने के लिए 15 अप्रैल तक वीज़ा पर रोक लगा दी है कि विदेशों से, खासकर कुछ गिने चुने मुल्कों से कुछ लोगों को, को छूट दी गई है और अधिकांश लोगों को 15 अप्रैल तक वीज़ा ना देने का आदेश दिया गया है। उसको भी कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं, जान सकते हैं। सरकार कहती है कि सिनेमा घरों पर पाबंदी लगा देनी चाहिए, 15 अप्रैल तक लोग सिनेमा घरों में ना जाए, लेकिन क्या सरकार ने नई फिल्मों के रिलीज़ होने पर पाबंदियां लगाई हैं? जवाब है नहीं। सरकारें कहती हैं भारत ही नहीं अन्य मुल्कों की भी खेलों में जो लोग शिरकत करने जाते हैं उनकी वजह से ये वायरस अधिकांश लोगों तक फैल सकता है। तो क्या सरकार खेलों को रोकने के माध्यम से या विश्वविद्यालयों या स्कूलों में कार्य को ठप करने के माध्यम से इस वायरस को रोक सकती है? जवाब है नहीं। सरकारों ने कई प्रकार की हवाई यात्राएं नष्ट, कई प्रकार की हवाई यात्राओं पर पाबंदियां लगा दी हैं। तो सरकार से मेरा सवाल है, खासकर भारत सरकार से, कि देश के पीएम को आप दुख क्यों देना चाहते हैं? कि परेशानी है क्या? क्योंकि हमारे पीएम का तो बेहतरीन शौक है विदेश यात्रा, और जब आपने वीज़ा और विदेश यात्रा पर पाबंदियां लगा दी हैं तो पीएम जनाब के उस मनोरंजनपूर्ण खेल का क्या होगा जो हर हफ्ता वो करते रहते हैं। सुनने में आया है कि पीएम का इस वायरस की वजह से बांग्लादेश दौरा रद्द कर दिया गया है। अरे जनाब, जैसे इस, जब इस वायरस के कारण इटली जैसे मुल्क में छः करोड़ लोग प्रभावित हैं, वहाँ की सरकारों ने लोगों को अपने घर में बंद रहने का आदेश दे दिया है। समझ सकते हैं कि छः करोड़ लोग यदि घरों के भीतर रहेंगे, सड़कों में, बाज़ारों में, नौकरियों में, यातायात के साधनों में, हर प्रकार के कार्यों में लोगों का सन्नाटा पसरा रहेगा, तो आप एक नई थ्योरी गढ़ देंगे कि इटली में तो शांति कायम हो गई है। ये तो वही हो गया जनाब कि जम्मू कश्मीर में लोगों को आपने घरों के भीतर बंद कर दिया और यूरोपीय यूनियन के जब सदस्य आते हैं, आप पूरा जम्मू कश्मीर दिखाते हैं और कहते हैं देखिए कितनी शांति है। यानी कि ये दूसरे प्रकार का वायरस आपने लोगों के जहन में बैठा दिया है। हो सकता है उस एक प्रकार के वायरस से जो लोग ग्रसित हैं वो बच भी जाएं और जो लोग मर गए हैं उनकी तो भरपाई नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसा वायरस जो लोगों की नसों में इंजेक्ट किया जा रहा है सरकारी योजनाओं के नाम पर, सरकारी पॉलिसियों के नाम पर, इसे आप कैसे नष्ट करेंगे? डब्ल्यू एच ओ ने परसों के डेट में अर्थात बारह तारीख, ग्यारह तारीख की रात्रि में और बारह तारीख को यह आदेश आता है बारह मार्च को, इसे महामारी के रूप में घोषित कर दिया है। भारत ने भी कई राज्यों ने इस महामारी अर्थात कोरोना नाइन्टीन को महामारी के रूप में घोषित कर दिया है। लेकिन आप समझ सकते हैं कि एक सौ बीस देशों से अधिक मुल्क इससे प्रभावित है। उन्नीस सौ उन्नीस के बाद आए हुए किसी फ्लू के बाद ये विश्व की दूसरे बड़ी घटना के रूप में आज देशों में फैल गया है। तो हमें इतिहास को जानने की आवश्यकता ज़रूर पड़ेगी कि ये वायरस एक छोटे से चर्च से निकलता है या कहें कि छोटे से मुल्क के छोटे से राज्य से, ज़िले से निकलता है और ये विश्व में अपने पैर फंसार लेता है। तो हमें इसके कारणों को जानना होगा। प्रभावित तो बहुत लोग हुए हैं, बहुत से क्षेत्र हुए हैं, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। न्यूज़ में आप देख सकते हैं कि अर्थतंत्र के क्षेत्र में हो, शिक्षण संस्थानों में हो, सरकारी योजनाओं में हो, बड़े से बड़े कार्यक्रमों में हो। और मैं जो आपसे वीडियो कर रहा हूं, मैं स्वयं दिल्ली जाने वाला था कई प्रतियोगिताओं के लिए, लेकिन वो भी कोरोना की वजह से रद्द कर दी गई हैं। तो समझ सकते हैं इसका कहर और इसका नुकसान एक छोटे से छोटे व्यक्ति पर, बड़े से बड़े उद्योग पर, छोटी से छोटी संस्थाओं पर पड़ रहा है। तो सरकारों को कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारियां निभानी पड़ेगी और जिम्मेदारियों को उठाने के साथ साथ जनता को ये बताना पड़ेगा कि इससे भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। भारत में एक प्रकार का इश्तिहार या विज्ञापन चल रहा है कि किस प्रकार से आप इस वायरस से दूर रह सकते हैं, बच सकते हैं या कम से कम इससे अपने आप को सुरक्षित कर सकते हैं। स्वच्छ रहें, स्वस्थ रहें, एक मीटर से अधिक की दूरी बनाए रखें लोगों से, जुकाम हो, सर्दी खांसी हो, जुकाम हो, उसका इलाज करा, इस प्रकार के प्रचार हो रहे हैं। लेकिन जब डब्ल्यू एच ओ किसी घटना को लागू करता है या महामारी के रूप में घोषित करता है तो भारत सरकार क्या करती है? भारत सरकार, खासकर केंद्र सरकार, केंद्र शासित राज्यों पर एक नया कानून लागू कर देती है। एक ऐसा कानून जिसे कहा जाता है महामारी अधिनियम 1800, जी हाँ, महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे। गौर फरमाइएगा, पुनः दोहराता हूँ, महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे भारत की केंद्र सरकार ये केंद्र शासित राज्यों पर लागू कर चुकी है 12 मार्च 2020 की मध्यरात्रि, अर्थात 12 बजे के बाद से। क्योंकि वीज़ा का कानून हो, यात्राएं रद्द करने का कानून हो, खेलों पर स्थगित या, या नियंत्रित करने का कानून हो, सरकार ने 13 मार्च रात में लागू कर दिया है। तो ये कानून भी 13 मार्च 2020 में लागू कर दिया गया, महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे। ये है क्या और क्या करेगा ये कानून और किस प्रकार से ये वायरस को रोकेगा या वायरस को बढ़ाएगा, इसको जानना जरूरी है। तो 2 मिनट और दीजिएगा। ये कानून कब लागू होता है, पहले हमें इस इतिहास को जानना पड़ेगा। जब ब्रिटिशों का, यहाँ अंग्रेजों का राज्य था, तब ये कानून लागू किया गया था और ये महामारी के रूप में लागू नहीं किया गया था। ये लोगों की आज़ादी के नाम पर, अंकुश लगाने के नाम पर कहीं ना कहीं लागू किया गया था। मैं उदाहरण के तौर पर बताऊँगा, उस समय एक पत्रकार थे और एक हमारे क्रांतिकारी भी थे, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। उस समय पत्रकारिता का दौर चल रहा था, अपने चरम पर तो नहीं कहेंगे, शुरुआती दौरों में था। अंग्रेजों के खिलाफ लिखते थे, उनकी गलत नीतियों के खिलाफ लिखते थे। और ये हर जागरूक नागरिक का कर्तव्य है कि यदि सरकार या कोई संस्था गलत है तो खुलकर उसका विरोध करे, अपने लेखन के माध्यम से, अपने वाक्यों के माध्यम से, अपनी वाणी की क्षमता के माध्यम से। जिसकी जलनी है जलेगी, जिसे खुश होना है खुश होएगा। जब सरकार की नीतियों के विरुद्ध वह लिखा करते थे तो सरकार ने उन पर यह एक्ट लगाया था और बदले के स्वरूप लगभग लगभग छः महीने की जेल भी हुई थी उनको और प्लस फाइन भी लगाया गया था। अब आज के संदर्भ में लगभग लगभग 125 सालों के बाद सरकार ये कानून क्यों लगा रही है पुनः देश में लोगों पर या कुछ केंद्र शासित राज्यों पर, तो आपको समझना पड़ेगा देश में जो आंदोलन चल रहे हैं वर्तमान में कुछ कानूनों के विरुद्ध में, चाहे वो सीएए हो या एनआरसी हो, एनपीआर तो आ ही चुका है और 1 अप्रैल से लागू भी हो जाएगा। फिर आप कहेंगे कि उस कानून का, इस वायरस का और इस अधिनियम का संदर्भ क्या, तो आपको तीनों संदर्भ जोड़कर बताऊंगा, आप समझने का प्रयास करिएगा। मैंने कहा कि वीडियो में मैं 2 प्रकार के वायरसों की बात कर रहा हूं। जब 2 प्रकार के वायरसों की बात कर रहा हूं तो आपको वर्तमान को, भविष्य को और इतिहास के माध्यम से आपको वर्तमान में जीते हुए भविष्य को जानना और समझना होगा। तो समझिए, कि जब लोग हजारों की संख्या में कहीं एकत्रित हो रहे हैं, किसी नीति का विरोध कर रहे हैं, तो सरकार उन पर इस प्रकार से पाबंदी लगाएगी कि ये वायरस का डर है, वायरस का खतरा है कोरोना का, तो आप तीतर बितर हो जाइए, यहाँ से चले जाइए। यानी कि उस कानून को एक तरह से बैसाखी की तरह नहीं, एक शिखंडी की तरह कंधे पर बंदूक रखे दूसरे का शिकार करना चाहती है और कहेगी कि हम इस कानून का पालन करवाना चाहते हैं। जो लोग इस कानून अर्थात महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तावन सत्तानवे का उल्लंघन करेंगे उस पर हम कार्रवाई करेंगे। यानी नहीं कि आप सरकार की नीतियों के विरुद्ध जो लोग विरोध कर रहे हैं उनको हटाने के लिए दूसरे कानून का सहारा ले रहे हैं। तो इस अधिनियम को समझिए। गूगल में आपको बहुत सी जानकारियाँ मिलेंगी इस कानून के संदर्भ में कि क्या कहता है महामारी अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे, उसको समझिए और जानिएगा। अब बात करते हैं कि भारत में किस प्रकार का माहौल है। भारत में व्यापारियों की बहुत चांदी है, खासकर उन लोगों की या उन उद्योगों की जो मेडिकल क्षेत्र में है, क्योंकि सरकारें लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान नहीं कर पा रही हैं। स्वास्थ्य किस प्रकार से बिगड़ता है उसके लिए सावधानीपूर्वक जो यंत्र हैं, जो मास्क हैं, जो दवाइयाँ हैं, वो लोगों पर मुहैया नहीं करा पा रही है, क्योंकि विश्व के सौ से अधिक मुल्क अभी तक इस वायरस का इलाज नहीं खोज पाए हैं। जी हाँ, इसका इलाज नहीं खोज पाए हैं। संभावनाएं चल रही हैं। जब संभावनाएं होती हैं, लोगों में भय का और दहशत का माहौल बना के अपनी अपनी दुकानों के माध्यम से सामान बेचे जाते हैं। सामान किस प्रकार के हैं? ऐसे मास्क जो आप अपनी नाकों पर रखते हैं, सांसों के माध्यम से कोई दुर्गंधगी आपके शरीर में प्रवेश ना कर पाए, उसकी रोकथाम के लिए एक विकल्प के रूप में एक मास्क का प्रयोग करता है एक आम इंसान, क्योंकि सरकार उसको बताती है कि स्वच्छ हवा तो आप दे नहीं पाए उसको, तो मास्क दे दीजिए। मास्क की कीमत क्या है? जो मास्क कभी बीस रुपये का हुआ करता था वह दो सौ रुपये का है, दो सौ से बढ़कर चार सौ का होता है और वो बेचा जा रहा है, लोग खरीद रहे हैं। लेकिन जब सरकारी मेडिकल संस्थाएं ये कह दें कि मास्क की आवश्यकता केवल और केवल उस व्यक्ति को है जो इस वायरस से नकारात्मक यानी कि नेगेटिव पाया गया है, उसको आवश्यकता है, सरकार ये नहीं बताती है। क्यों जनाब, आपको मास्क बेचवाने हैं क्या? आप व्यापारी हैं क्या? उद्योग घराने की संस्थाएं हैं क्या आपके पास? इसीलिए आप केवल मास्क बिचवाना चाहते हैं या फिर सरकारी संस्थानों को छोड़कर आप प्राइवेट संस्थानों की चांदी करवाना चाहते हैं? आप बेचिए मास्क, लेकिन जागरूकता के साथ बेचिए। आप बताइए कि जब किसी व्यक्ति को इस रोग के ग्रस्त में आ चुका है तब उसको क्या करना चाहिए। आप लोगों में भय का माहौल क्यों बना रहे हैं कि इस जगह पर मत जाइए, सिनेमा घरों में मत जाइए, विश्वविद्यालय बंद किए जाते हैं, परीक्षाएं रद्द की जाती हैं, बहुत बहुत से बड़े बड़े कार्यक्रम रद्द किए जाते हैं। ऐसा ना हो जनाब कि जैसे कि विदेशों में हो रहा है, लोग तकनीक के माध्यम से ऑनलाइन प्रवेश परीक्षाएँ और मेन परीक्षाएँ ली जा रही हैं, कि भारत में भी हो सकता है, बिल्कुल होगा। क्योंकि जेएनयू का एग्जाम्पल हम देख चुके हैं पिछले दो महीने पूर्व एग्जाम फीस के नाम पर जो वहाँ प्रदर्शन या हाहाकार बच्चों ने मचाया और जायज़ मांग के लिए मचाया, तो लोगों ने अर्थात वहाँ के प्रशासन ने ऑनलाइन परीक्षाएं ली और परिणाम भी ऑनलाइन दिया। लेकिन अब इस वायरस के भय की वजह से क्या ऑनलाइन सब कुछ होगा?
सब कुछ में मतलब सब कुछ आता है। और इस भय का एक और जाते हैं, दहशत क्या होती है आर्थिक क्षेत्र में थोड़ा सा गुजरते हैं, देखते हैं। मैं येस बैंक की बात नहीं करूंगा, येस बैंक की नहीं। पिछले तीन दिनों में ईरान या अरब कंट्रीज़ में तेल की कीमतों में गिरावट आई है और उसका फ़कर फ़र्क वहाँ की जीडी पर पड़ा है, इनका जीडीपी पर पड़ा है और शेयर बाज़ार पर पड़ा है। कई कई दशकों के सबसे कम स्तर पर आया है जीडीपी और निफ्टी और शेयर बाज़ार। तो इस वायरस की वजह से लोगों में जो भय खाली भारत में ही नहीं है मेरे दोस्तों, विश्व के अधिकांश और सैकड़ों मुल्कों में है। तो यदि आपको किसी से लड़ना है और विजयी होना है तो सबसे पहले गांधी ने भी कहा, नेल्सन मंडेला ने भी कहा, मार्टिन लूथर किंग ने भी कहा और माँ मैरी और मदर टेरेसा ने भी कहा कि भय पर मुक्ति पाइए। लेकिन सरकारें क्या कर रही हैं? सरकारें भय का माहौल पैदा भी कर रही हैं और उस पैदा होने के बावजूद माहौल को फैला भी रही हैं आपके और मेरे मध्य में। तो एक बुद्धिजीवी वर्ग की तरह तर्क के आधार पर, वैज्ञानिक कसौटियों के आधार पर बाबा हकीमों नीमों के चंगुल में मत फंसिए, क्योंकि यदि मानता हूँ कारगर हो सकते हैं लेकिन पूर्ण रूप से कारगर नहीं है। इस वायरस को रोकथाम के लिए कुछ सूचनाएं आ रही हैं मेरे पास भी, न्यूज़ चैनलों पर भी, कि 26 डिग्री पे, 28 डिग्री पे या 23 डिग्री सेल्सियस पे ये वायरस नष्ट हो जाता है। यदि ये संभावनाएं आ रही हैं तो प्रयोग करना चाहिए। अभी तक भारत में लगभग लगभग तिहत्तर या पचहत्तर केस आ चुके हैं अभी तक। मौत केवल एक हुई है साउथ भारत के किसी राज्य में, कल की कल की डेट में किसी तिहत्तर या पचहत्तर साल के बुजुर्ग व्यक्ति की। उम्मीद करता हूँ और डेथ ना हो, या जिन मुल्कों में खासकर चीन में सबसे अधिक लोग प्रभावित हुए हैं, और जहाँ एक छोटा सा मुल्क है जर्मनी, उसने बजट फाइनल किया है कितना, दो लाख करोड़ भारतीय करेंसी में इसकी रोकथाम के लिए, इसकी सुरक्षा के नाम पर। उस जर्मनी में जहां दो लाख करोड़ रुपया बजट इस पे बनाया गया है, लागू किया गया है, वहां केवल और केवल सत्रह मामले आए हैं अभी तक। यानी कि सत्रह लोगों के ऊपर उनको इतना डर हो गया है कि ये और लोगों में ना फैल जाए, इतना खरबों रुपया खर्च कर रहे हैं। वही भारत में, भारत में हम लोग किस पे खर्च कर रहे हैं? हिंदू मुसलमान को लिए हमें हिंदू सुरक्षित रखना है, मुस्लिम सुरक्षित रखना है, इंसानों की बलि देकर। तो मैंने कहा ना कि दो प्रकार का वायरस है इस मुल्क में, खासकर कोरोना तो है, हो सकता है इसका हम समाधान खोज ही लेंगे, लेकिन जो जातीयता का वायरस है इसे हम कैसे नष्ट करेंगे, कैसे रोकेंगे इसे हम? और यदि हम जिस चीज़ को नहीं रोकते हैं तो कहीं ना कहीं पनपती नहीं है, तो अपना परिवार बनाती हैं। और जब ये परिवार बनता है तो एक एक समुदाय बन जाता है, समुदाय बनने से एक समाज बन जाता है, समाज बनने से राष्ट्र का जन्म होता है, और राष्ट्र की उत्पत्ति और राष्ट्र का विनाश एक दिन की पैदाइश नहीं है, सदियां लगती हैं इसमें।
तो मैंने जो अभी तक आपको बताया इस वायरस के क्या क्या इफ़ेक्ट हो सकते हैं, क्या क्या वैश्विक परिदृश्य पे चल रहा है, क्या अर्थतंत्र में नुकसान हुआ है, क्या शिक्षण संस्थानों को, क्या खेल प्रतियोगिताओं को, क्या राजनीति को लाभ हुआ है और क्या उद्योग घरानों को इससे लाभ हुआ है, मैंने वो भी बताया। वीडियो देखने के बाद या वीडियो देखने के दौरान जिन लोगों की जली है उनको मेरी पुनः शुभकामनाएं। मैं और जलाने के लिए वीडियो फिर बनाऊंगा और भयंकर तरीके से बनाऊंगा, क्योंकि जब तक आपकी जलेगी नहीं तब तक आपकी चलेगी नहीं। और जिसको चलानी होती है अपनी बातें अपनी सच्चाइयों के साथ, तर्कों के साथ, तो लोगों की जलानी पड़ती है। रोतुड़ू की शक्ल के साथ दुखी मन से वीडियो बनाऊं तो आप कहेंगे कैसा व्यक्ति है, लेकिन जब सच, जब झूठ को मरहम लगाकर या मस्का लगाकर पेश किया जाता है तो सरकारों के झूठ को, सरकारी नीतियों को आप हाथों हाथ ले रहे थे। मेरे इस वीडियो को हाथों हाथ लेने की ज़रूरत नहीं है, शेयर करने की ज़रूरत नहीं है, आप देखिए और अपने तक सीमित रखिए बस, क्योंकि आप में शायद मादा नहीं है सच को बताने का, सच को फैलाने का और सरकार के भ्रम के सामने, सरकार के समक्ष आंखों में आंखें डालकर बातें करने का। तो कोरोना के क्रोम को समझिए या कोरोना की Cronology को समझिए, दोनों प्रकार के वायरसों को समझें। ये वायरस को कौन बढ़ा रहा है और वायरस को बढ़ाने के लिए कौन लोग उसका साथ दे रहे हैं, कौन सी योजनाएं बनाई जा रही हैं, उसको समझें, जानें। अधिक से अधिक लोगों को इस वायरस के भय से किस प्रकार बचा जा सकता है वह बचाएं। और वायरस से यदि आप ग्रस्त हैं, आपका कोई साथी या कोई परिवार का व्यक्ति ग्रस्त है, किस प्रकार बच सकते हैं, जागरूक रहें। सरकार की अच्छी योजनाओं का समर्थन मैं भी करता हूं। जिस प्रकार से कल देश की संसद में देश के गृह मंत्री ने कहा दिल्ली के दंगों में भारतीयों की मौत हुई, सुन के बेहद अच्छा लगा, शायद पहली बार कोई बात मुझे अच्छी लगी। और नहीं बोलूँगा, नया वीडियो बनाऊंगा तो बताऊंगा देश की संसद में कल क्या कहा गया दिल्ली की हिंसा के विषय में। उस वायरस की चर्चा पार्ट टू में हम करेंगे। तो वीडियो का अधिक से अधिक तक शेयर कीजिए, मत करिए, आपका अधिकार है, मेरा कोई यहाँ पे मोनोपोली नहीं है, क्योंकि संविधान का इक्यावन ए आपको अधिकार के साथ कर्तव्य देता है। जो मानना है मानिए। जय हिंद, जय भारत साथियों, नमस्कार।